नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. Friends, आज जिस विषय पर हम बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही संवेदनशील और गंभीर विषय है, इसीलिए एक बात को ध्यान से समझिएगा कि ऐसे क्या कारण हैं जिसकी वजह से अमीर लोग निरंतर और अधिक अमीर होते जा रहे हैं और जो लोग गरीब हैं वो निरंतर गरीबी की दलदल में धंसते चले जा रहे हैं। इसके पीछे कारण क्या है? इतिहासकारों ने जब इतिहास के पन्नों को खंगाला तो उन्होंने देखा कि बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं जहां पर अमीर लोग निरंतर अमीर होते गए और गरीब लोग निरंतर गरीब होते गए। लेकिन उसके बीच में उन्होंने कुछ ऐसे अपवादों को भी देखा जिसमें पाया गया कि बहुत सारे गरीब लोग अपने जीवन में कुछ ऐसे नियमों का अनुकरण करते हैं जिनका अनुकरण अमीर लोग करते हैं, और वो लोग इस गरीबी को पार करके अमीरी की परिस्थिति में पहुंच गए। और ये भी देखा गया कि बहुत सारे अमीर लोग अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जिसकी वजह से वो गरीब हो जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उन विषयों का अध्ययन करेंगे। मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ध्यान से देखते समय आप नोट्स ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि वो नोट्स आपको अपने लाइफस्टाइल में, अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में परिवर्तन करने का बहुत अधिक महत्वपूर्ण ज्ञान देने वाला है। तो बात करते हैं ऐसे क्या कारण हैं। इस वीडियो को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है और अलग-अलग पार्ट में हम अलग-अलग चीज़ों को सीखेंगे। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ऐसे क्या कारण हैं जिसकी वजह से अमीर अधिक अमीर होते जा रहे हैं और गरीब निरंतर गरीब होते जा रहे हैं, और ऐसे बीच में और कौन से कारण हैं जिसकी वजह से कुछ गरीब लोग बहुत कम समय में बहुत अधिक अमीर हो गए या बहुत अमीर लोग बहुत कम समय में गरीब हो गए। दूसरा, इस समस्या के पीछे समस्या क्या है, ये जो समस्या है ये समस्या आखिर है क्यों, ऐसा क्यों है कि लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं या एक ही ट्रैक पर चलते जा रहे हैं, और अगर ये समस्या है तो इस समस्या का समाधान क्या है, मतलब ऐसा क्या किया जाए कि आप अपनी लाइफ में निरंतर समृद्धि की ओर बढ़ते जाएं। तो इन सारी चीज़ों को हम स्टडी करेंगे। तो आइए समझते हैं सबसे पहले इस परिस्थिति के पीछे कारण क्या है, वो कौन-कौन से ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से लोग या तो एक ही ट्रैक में चलते हैं या अपने ट्रैक को परिवर्तित कर लेते हैं। ये मैं बात आपको एक कहानी के माध्यम से समझाता हूँ। ये जो हाथी का बच्चा है ना, ये बचपन में बहुत ताकतवर होता है, इसके अंदर बहुत ताकत होती है और बहुत ज़्यादा चंचल भी होता है, मतलब इसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो लोगों ने ये देखा कि अगर हमें हाथी को कंट्रोल करना है ना तो बचपन से उसको कंट्रोल करना होगा। जब हाथी का बच्चा बहुत छोटा होता है ना तो उसको रोकने के लिए यहाँ पर आप देखेंगे बहुत मोटी जंजीर एक चट्टान से बंधी हुई है, मतलब क्योंकि इसके अंदर जो ताकत है ना वो अपनी ताकत का हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल करता है और इस चेन को तोड़ने का निरंतर प्रयास करता है। और जब वो इस मजबूत मोटी चेन को, इस चट्टान से बंधी चेन को तोड़ नहीं पाता ना, तो धीरे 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 आने वाले वर्षों में वो अपने मन में एक बिलीफ सिस्टम पैदा कर लेता है कि मैं इस चेन को नहीं तोड़ पाऊंगा। और जैसे जैसे ये हाथी का बच्चा बड़ा होने लगता है, इसका बिलीफ सिस्टम जो होता है बहुत स्ट्रांग हो जाता है कि मैं इस चेन को नहीं तोड़ सकता। और जब इसका बिलीफ सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो जाता है ना, तो उसके बाद तो महावत इसको एक छोटे से खूंटे से ही ना, पतली सी तार से, पतले से रस्सी से भी बांध देता है, तब भी ये हाथी कहीं नहीं भागता है, क्योंकि बचपन से ही इसके माइंड में एक स्टोरी चलती है कि मैं इस चेन को या इस रस्सी को नहीं तोड़ सकता। इसका मतलब जो लोग बहुत अधिक अमीर हैं और निरंतर अमीर होते जा रहे हैं, और जो लोग गरीब हैं और निरंतर गरीब होते जा रहे हैं, उनके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है माइंडसेट। तो माइंडसेट को स्टडी करने के लिए ना मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपको यहाँ पर बताता हूँ, जिसकी वजह से हम ये समझ पाएंगे कि ये माइंडसेट डेवलप कैसे होता है। क्या होता है कि एक गरीब का जो बच्चा होता है ना, बचपन से ही उसके माइंड में ऐसी बातें फीड की जाती हैं जिसकी वजह से वो ये मान बैठता है कि मैं गरीब परिवार में पैदा हुआ हूँ, मैं गरीब हूँ और आगे भी गरीब रहने वाला हूँ। जैसे मैं इसको एक, एक, एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको क्लियर करता हूँ। हमारी फैक्ट्री में बहुत सारी लेबर है, उनके बीच में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। हमारी टीम में जो इंस्टॉलेशन की टीम है उनमें से बहुत सारे वर्कर जो साइट्स पर काम करते हैं उनकी सैलरी बहुत ज़्यादा है कंपैरेटिवली। अगर वही सैलरी मैं कंपेयर करूं हमारे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस में, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस में काम करने वाले एक क्लर्क की सैलरी, मतलब हमारी फैक्ट्री में जो वर्कर काम करता है उसकी सैलरी बीस हज़ार रुपये है, लेकिन जो ऑफिस में वर्क काम करता है उसकी जो सैलरी है वो अट्ठारह हज़ार रुपये। लेकिन दोनों का जो माइंड सेट है वो बिल्कुल डिफरेंट है। जो लेबर की टेंडेंसी है ना, वो उसको कभी भी आगे नहीं बढ़ने देती, अमीर नहीं बनने देती, क्योंकि वो हर चीज़ में हमेशा अपने खर्चों को कंट्रोल नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से महीना होने से पहले ही उसको बार-बार पैसे की ज़रूरत पड़ती है और वो जो हमारा सुपरवाइज़र है, मैनेजर है, उससे बार-बार एडवांस पैसे डिमांड करता रहता है, जिसकी वजह से उसके पास पैसा कभी इकट्ठा ही नहीं होता। लेकिन जो ऑफिस में काम करने वाला वर्कर है, जिसकी सैलरी उससे कम है, वो हमेशा अपने समय पर सैलरी लेता है और अपने पैसे के हिसाब से अपना मैनेजमेंट बनाता है, जिसकी वजह से दोनों का माइंडसेट बहुत डिफरेंट है और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बहुत अधिक डिफरेंट हो जाती है। तो यहाँ पर हमें ये समझना होगा कि रिच माइंडसेट और पुअर माइंडसेट के बीच में क्या डिफरेंशिएशन है। अगर हम इस डिफरेंशिएशन को अच्छे से समझ लेना तो हम आसानी से समझ पाएंगे कि हमें कैसा माइंडसेट डेवलप करना है। तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं रिच माइंडसेट के बारे में और पुअर माइंडसेट के बारे में। तो जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं ना, उनका जो माइंडसेट होता है वो ग्रोथ स्ट्रेटेजी पर काम करता है। वो हमेशा ग्रोथ को फोकस करते हैं। जैसे I can try a different strategy. वो हमेशा अपनी लाइफ में ये सोचते हैं कि अगर मुझे आगे बढ़ना है तो मुझे बार बार डिफरेंट स्ट्रेटेजी को ट्राई करना होगा, और अलग अलग तरह की स्ट्रेटेजी को ट्राई करते करते वो अपने जीवन में हर वो कामयाबी हासिल करते हैं जिसको पाने का उद्देश्य, जिसको पाने का लक्ष्य और विजन वो बनाते हैं। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं ना, वो हमेशा एक ही बात कहते हैं, I can't do this, मैं ये काम नहीं कर सकता। मतलब उनके मन की टेंडेंसी हमेशा उनको इस बात पर तैयार करती है कि स्वीकार वो ये करते हैं कि मैं ये काम नहीं कर सकता। दूसरा, जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं, is this really my best work, वो अपने आप से हमेशा एक प्रश्न पूछते हैं। उनका प्रश्न ये होता है कि क्या जो काम मैं इस समय कर रहा हूं वो मेरी योग्यता का बेस्ट है, क्या मैं अपना बेस्ट आउटपुट दे पा रहा हूं। मतलब वो हमेशा अपने आप को अपग्रेड करने में एफर्ट करते रहते हैं। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं वो कहते हैं कि मैं जो भी काम कर रहा हूं वो एनफ है, मतलब इससे ज़्यादा बेस्ट मैं नहीं कर सकता, this work is good enough, मतलब जो मैं काम कर रहा हूं ना उसका ये बेस्ट तरीका है, इसमें और कोई इंप्रूव किए जाने की कोई संभावना नहीं है, मैं इंप्रूवमेंट कर ही नहीं सकता क्योंकि मैं बेस्ट कर रहा हूं, फाइन। जबकि जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं, this may take some time and effort, वो हमेशा ये कहते हैं कि मैं जो ये काम कर रहा हूँ ना इसमें कुछ टाइम और एफर्ट लगेगा, लेकिन टाइम और एफर्ट लगाने के बाद मैं अपनी सफलता हासिल ज़रूर करूंगा। और ये कहते हैं this is too hard, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और मुश्किलों को चलते ये पुअर माइंडसेट के लोग अपने माइंडसेट को फिक्स माइंडसेट में कन्वर्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से ये कभी भी ग्रोथ के बारे में सोचते ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है माइंडसेट का। जैसे मैंने भी आपको स्टोरी में बताया था, हाथी का बच्चा होता है ना, उसका जो माइंडसेट होता है वो ग्रोथ का होता है, वो पूरी ताकत लगाता रहता है और कई वर्षों तक ताकत लगाते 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 जो उसका माइंडसेट है वो फिक्स हो जाता है। कैसे? क्योंकि वो ये सोच लेता है कि अब मैं इस जंजीर को या इस रस्सी को नहीं तोड़ सकता, और वहाँ पर आकर उसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, वो अपनी अंदरूनी शक्ति को एक तरह से रोक देता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम रिच माइंडसेट और पुअर माइंडसेट की बात करते हैं। अब बात करते हैं ये जो समस्या है ना, ये क्यों है, ऐसा क्यों है। बहुत सारी हैबिट्स हमारी ऐसी हैं जिसकी वजह से हम इस तरह की समस्या को देखते हैं लाइफ में। और ज़रूरी नहीं कि हमारे ऊपर हम हज़ारों लोगों का अध्ययन कर लेना तो उनके साथ भी यही हैबिट्स होती हैं जिनकी वजह से वो अपनी लाइफ में पीछे रह जाते हैं या बहुत अधिक अमीर नहीं बन सक बन पाते हैं। जैसे अगर मैं रिच माइंडसेट की बात करूं और पुअर माइंडसेट की बात करूं तो इन लोगों की जो हैबिट्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। रिच माइंडसेट के जो लोग होते हैं उनकी जो हैबिट होती है ना, वो सबसे इंपॉर्टेंट हैबिट होती है मनी को इन्वेस्ट करने की। ध्यान रखिए, ये बात सब जानते हैं कि आपकी जो इनकम होगी, इनकम में से आप जब पैसा खर्च कर देंगे, मतलब जो आप एक्सपेंडिचर करते हैं प्लस जो आप सेविंग करते हैं, उन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो आपकी इनकम के बराबर आता है। लेकिन जो इन्वेस्टिंग माइंडसेट के लोग होते हैं, रिच माइंडसेट के लोग होते हैं, वो हमेशा सबसे पहले सेविंग करते हैं, उसके बाद जो उनकी इनकम है उसमें से बाकी बचे हुए पैसे को खर्चे में लगाते हैं। मतलब वो अपनी सेविंग का प्लान सबसे पहले बनाते हैं। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग हैं उनकी हैबिट क्या होती है, उनकी हैबिट होती है पैसे को खर्च करने की। उनके पास जितना भी पैसा आता है ना, आने से पहले ही वो खर्च करने का बजट बना लेते हैं, प्लान बना लेते हैं कि जब मेरे पास पैसे आएंगे तो मैं ये ईएमआई भरूंगा, मेरे पास पैसे आएंगे तो मैं नया मोबाइल फ़ोन लूँगा, और पैसे आएंगे तो बाइक लूँगा, और बाइक लेने के बाद ये एक्सेसरी लगवाऊंगा, ये फ़ोन लूँगा, ये चीज़ें लूँगा। वो पहले से अपने खर्चे का पूरा बजट बनाकर तैयार कर लेते हैं। जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं ना, वो फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं। मतलब उनकी जितनी भी इनकम है उस इनकम को वो कैसे यूटिलाइज करने वाले हैं, कितना उसमें से सेव करने वाले हैं और उस सेविंग को ग्रोथ में किस तरह से लगाने वाले हैं। मतलब एक तरह से अपने फाइनेंस की पूरी प्लानिंग कर कर चलते हैं। लेकिन जो पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं, जो पुअर जिनकी हैबिट होती हैं, वो लोग केवल बजट बनाते हैं कि जितनी भी इनकम हम कमाएंगे उसको कैसे कैसे हम खर्च करेंगे। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जो रिच माइंड के सेट के लोग होते हैं वो जो डेट लेते हैं, जो कर्जा लेते हैं, वो कर्जा लेने से पहले ये देख लेते हैं कि जो भी कर्ज मैंने लिया है क्या वो मुझे उतना आउटपुट देगा, क्या वो मुझे इतनी इनकम देगा, क्या वो मुझे उतनी रिटर्न देगा जिस रेशो में मैं लोन ले रहा हूँ या जिस परसेंटेज पर मैं लोन ले रहा हूँ। उनका जो डेट होता है उसको हमेशा वो इन्वेस्ट करते हैं। मतलब मान लीजिए अगर उन्होंने 12% पर एनम पर किसी से पैसा उधार लिया है तो वो ऐसी अपॉर्चुनिटी को ढूंढते हैं जहाँ पर 15%, 18%, 20%, 25% का रिटर्न उनको मिल जाए। मतलब वो डेट हमेशा इन्वेस्टमेंट के लिए लेते हैं या बिजनेस के लिए लेते हैं या ग्रोथ के लिए लेते हैं। जबकि जो, अ, पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं उनकी जो हैबिट होती है वो किस लिए लेते हैं कर्जा, वो लेते हैं अपने खर्चों के लिए। जैसे थोड़ा सा मैं अगर, अ, लोन ले लूँ तो मैं अपनी गाड़ी एक खरीद लूँगा, उसकी ईएमआई भरता रहूँगा, या थोड़ा सा मैं लोन ले लूँ तो हम लोग एक, अ, नेशनल या इंटरनेशनल ट्रिप पर चले जाएंगे, या अगर मैं लोन ले लूँ तो मैं घर में एसी लगवा लूँगा, टीवी ले लूँगा, फ्रिज ले लूँगा, वॉशिंग मशीन ले लूँगा। इस तरह के खर्चों पर वो डेट का पैसा लिए जाते हैं और खर्च करते जाते हैं, जिसकी वजह से वो एसेट्स नहीं लाइबिलिटीज़ बन जाती हैं। उसके बाद जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं ना, वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। उनको लाइफ में ये पता होता है कि कौन-कौन से काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है। जबकि अगर, अ, जो पुअर माइंडसेट के लोगों के बारे में बात करूं तो वो ब्लेम करते हैं दूसरों को। अगर मतलब किसी भी तरह की परिस्थिति में वो हैं या किसी भी कारणवश वो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं या किसी भी कारणवश उनको लॉस हो गया है या किसी भी कारणवश उनको कोई नुकसान हो गया है, तो वो उसका ब्लेम हमेशा दूसरों को करते रहते हैं। और जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेते हैं अपने ऊपर। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो हैबिट्स हैं जो रिच माइंडसेट और पुअर माइंडसेट के लोगों के बीच में होती हैं वो क्या हैं, ये हम समझते हैं। सबसे पहली बात, रिच माइंडसेट के लोग लर्निंग एंड स्टडीज़ पर हमेशा ध्यान देते हैं। वो नई नई चीज़ों को सीखना पसंद करते हैं, नई नई बुक्स को पढ़ना पसंद करते हैं, नए नए अनुभवों को अपने जीवन में ढालना पसंद करते हैं। जब वो नई नई चीज़ों को समझते हैं तो उनकी योग्यता में इजाफा होता है, जिसका लाभ उनको उनकी लाइफ में होता है। जबकि पुअर माइंडसेट के लोग जो होते हैं वो लर्निंग को अवॉइड करते हैं। वो कहते हैं मेरे पास जो जानकारी है ना वो बहुत ज़्यादा है, मुझे सब कुछ पता है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मुझे सब कुछ आता है, जिसकी वजह से वो आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटी को खो देते हैं, क्योंकि नई चीज़ों को सीखने के लिए वो कभी भी तैयार नहीं होते। दूसरी बात, रिच माइंडसेट के लोग दूसरों के समय को खरीदना पसंद करते हैं। फ्रेंड्स, वैसे कहा जाता है कि हमारे सभी के पास 24 घंटे का निश्चित समय होता है, लेकिन रिच माइंडसेट के लोग एक बहुत अच्छी योग्यता अपने पास रखते हैं। वो काबिल लोगों के समय को खरीद के अपने समय में जोड़ लेते हैं। फाइन, मैं आपको बताता हूँ, वॉरेन बफे से एक बार पूछा गया कि आपके पास कितने घंटे का समय होता है। वो कहता है कि अमूमन 24 घंटे में मेरे पास 12 से 13 से 14 घंटे का समय होता है, लेकिन मैं पर 24 आवर लगभग 8000 घंटे काम करता हूँ।
अब यहाँ पर लोगों के मन में एक डाउट आया है कि 24 घंटे में 8000 घंटे का कैसे काम करता हूँ। वो कहते हैं कि मेरे पास 1000 एम्प्लॉई हैं और हर एम्प्लॉई मुझे 8 घंटे का प्रोडक्टिव टाइम देता है, इसीलिए 24 घंटे में मैं 8000 घंटे के बराबर काम करता हूं। दोस्तों, रिच माइंडसेट के लोग हमेशा काबिल लोगों की योग्यता के समय को खरीदने पर काम करते हैं, जबकि पुअर माइंडसेट के लोग या तो अपने समय को बेचते हैं या उसको केवल वेस्ट करते हैं। आपने देखा होगा जो बहुत सारी लग्जरी कार होती हैं उनकी एडवर्टीजमेंट टीवी पर नहीं आती। क्यों? क्योंकि वो ऐसा मानते हैं कि भाई टीवी पर जो टीवी देखता है ना वो हमारा क्लाइंट नहीं है, क्योंकि उसके पास इतना टाइम है जो दूसरों के प्रोग्राम्स को, इवेंट्स को, स्टोरीज़ को, मूवीज़ को देखने में अपना समय व्यर्थ कर सकता है, वो हमारा क्लाइंट नहीं है। जो लोग टाइम वेस्ट करते हैं उनका जो माइंडसेट होता है वो पुअर होता है। इसके अलावा multiple income source rich mindset के लोग ज़रूर बनाते हैं। अब ये मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम क्या है फ्रेंड्स? दो तरह की इनकम है, एक होती है एक्टिव इनकम और एक होती है passive income. तो रिच माइंडसेट के लोग passive income पर बहुत काम करते हैं, मतलब वो कहते हैं कि let's my money work for me, मेरे पैसे को मेरे लिए काम करने पर मैं लगाऊं तो शायद मैं जल्दी से पैसा कमा सकता हूं। और ये मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम कमा बना देते हैं, मतलब इनके पास केवल एक ही सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं होता, बहुत सारे सोर्स ऑफ अर्निंग होते हैं। उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूं, वो इन्वेस्ट करते हैं कहां पर? शेयर मार्केट में, जिसकी वजह से उनको डिविडेंड इनकम होती है और प्रॉफिट इनकम होती है। वो इन्वेस्ट करते हैं प्रॉपर्टी में, जिसकी वजह से उनको रेंटल इनकम होती है और कैपिटल गेन होता है। वो इन्वेस्ट करते हैं अपनी स्टडीज़ पर, जिसकी वजह से उनकी योग्यता में इजाफा होता है और वो और आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह से मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम पर वो काम करते हैं। एक स्पेशल वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाने वाला हूं कि रिच माइंडसेट और पुअर माइंडसेट के लोगों की अर्निंग के बीच में इतना बड़ा डिफरेंशिएशन क्यों होता है और कैसे अमीर आदमी केवल अपनी passive income या मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम की वजह से निरंतर अमीर बनता जाता है और गरीब निरंतर गरीब होता जाता है। फाइन। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं ना, उनके पास सिंगल सोर्स ऑफ अर्निंग होता है, मतलब जब वो काम करते हैं तभी उनके पास आय आती है, अगर वो काम ना करें तो उनके पास किसी तरह की इनकम आने का कोई रिसोर्स या सोर्स नहीं होता। ये होते हैं नेट वर्थ ड्रिवन, मतलब हमेशा ये अपनी नेटवर्थ के हिसाब से काम करते हैं कि मुझे अपनी नेटवर्थ में कैसे इजाफा करना है, कैसे अपनी नेटवर्थ को और बढ़ाना है। और ये होते हैं इनकम ड्रिवन, ये देखते हैं कि मैं कौन सा ऐसा काम करूं जिसमें मुझे इनकम प्राप्त हो। ये फ्रेंड्स बड़ी अच्छी और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आपको कंसीडर करना है और अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करना है। अगले जो पॉइंट हैं वो ये कहते हैं कि जो रिच माइंडसेट के लोग होते हैं और जो पुअर माइंडसेट के लोग होते हैं उनके बीच में ये बहुत बड़ा डिफरेंस देखा गया है। क्या? कि रिच माइंडसेट के लोग सबसे पहले अपने आप को पे करते हैं, वो जितनी भी अर्निंग करते हैं उस अर्निंग का एक पार्ट सबसे पहले अपने लिए बचाते हैं और उससे उनका लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है कि I am getting money for myself. जबकि पुअर माइंडसेट के लोग हमेशा इस तरह से काम करते हैं कि वो इनकम आने के बाद सबसे पहले ये डिसाइड करते हैं मुझे किस किस को पैसा देना है। जैसे अगर वो रेंट पर हैं तो उनको रेंट देना है, उन्होंने अगर पैसा उधार लिया हुआ है तो इंटरेस्ट उनको पे करना है, ईएमआई उनको पे करनी है, और अदर एक्सपेंसेस उनके बहुत सारे ऐसे होते हैं कि इनकम आते हैं उनको सबसे पहले ये पे करना होता है, तो उनका ये ध्यान ही नहीं जाता कि मैं अपने लिए पैसा कैसे बचाऊं। और ये गोल ड्रिवन होते हैं। अगर रिच माइंडसेट के लोगों की बात करूं, ये अपनी लाइफ में अपने गोल सेट करते हैं कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में उनको क्या करना है, नेक्स्ट फाइव फाइनेंशियल ईयर में उनको क्या करना है, नेक्स्ट टेन फाइनेंशियल ईयर में उनके क्या गोल हैं, ट्वेंटी ईयर्स में उनके क्या गोल हैं। वो हमेशा लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म प्लानिंग करके चलते हैं और उन्हीं गोल के हिसाब से अपनी जो प्रोडक्टिविटी है उसमें इंप्रूवमेंट करते रहते हैं। जबकि ये क्या होते हैं, वर्क ड्रिवन। इनको ये पता होता है कि मेरा आज का क्या काम है, उसके हिसाब से मुझे कैसे ग्रोथ करनी है और कैसे उस काम को कंप्लीट करना है। जैसे आप देखेंगे जो एम्प्लॉयज़ बहुत सारे ऐसे होते हैं जो वर्क ड्रिवन होते हैं, काम होगा तो काम करेंगे, काम नहीं होगा तो आराम से बैठेंगे। लेकिन ये जो लोग होते हैं वो गोल ड्रिवन होते हैं, उनको पता है कि मुझे इस उद्देश्य की प्राप्ति करनी है, उस उद्देश्य के लिए वो हमेशा निरंतर प्रयास करते हैं और नए काम को पैदा करने की योग्यता और क्षमता रखते हैं। फाइन। ये क्या करते हैं रिच माइंडसेट के लोग, ये हमेशा प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस पर विचार करते हैं। यदि जीवन में कोई समस्या है ना, तो समस्याओं का रोना समस्या के लिए नहीं रोते हैं, वो क्या करते हैं, उस समस्या का समाधान खोजने पर अपनी एनर्जी को यूज़ करते हैं। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग हैं वो हमेशा प्रॉब्लम्स के बारे में सोचते हैं और सोचते हैं इन प्रॉब्लम्स की वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, और उसके सॉल्यूशन पर तो उनका ध्यान जाता ही नहीं है। इसके अलावा ये हमेशा अपने प्रेजेंट के साथ साथ अपने फ्यूचर को भी फोकस करते हैं कि आने वाले पाँच साल में क्या होगा, दस साल में क्या होगा, पंद्रह में क्या होगा, बीस में क्या होगा, पच्चीस में क्या होगा, मेरी ग्रोथ प्लानिंग कैसे होगी, इन सब पर काम करते हैं। जबकि जो पुअर माइंडसेट के लोग हैं उनका फोकस जो होता है ना, वो हमेशा पास्ट का लेकर रोना रोते रहते हैं कि यार पीछे मेरे साथ ये हो गया, मुझे इसमें घाटा हो गया, मेरा ये काम चला नहीं, मुझे इस काम में लॉस हो गया। या पास्ट में अगर उन्होंने कोई परफॉर्मेंस की है तो उसके गीत वो गाते रहते हैं कि मैंने जब, अरे जब तो आज से दस साल पहले मैंने ये काम किया था, आज से पंद्रह साल पहले मैंने ऐसे अर्निंग की थी, आज से दस साल पहले मैंने ये अचीवमेंट की थी। वो अपने पास्ट को ही सोच सोच कर या तो खुश या दुखी होते रहते हैं। अब बात करते हैं कि हमने रिच माइंडसेट के बारे में समझा, पुअर माइंडसेट के बारे में समझा, उनकी हैबिट्स के बारे में समझा। अगर हम इन सभी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो हमें हमारी लाइफ में ऐसा क्या करना है जिससे हम इस तरह की प्रॉब्लम को अवॉइड कर सकें और हम भी एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ अपने आप को रिचनेस की इस जर्नी में आगे बढ़ा सकें। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है चेंज your mindset. मतलब सबसे पहले आपको अपनी मानसिकता पे लगे हुए ऑब्स्टेकल्स को हटाना होगा, ताकि आप जब अपना माइंडसेट चेंज करेंगे, मतलब रिच हैबिट्स में जितना माइंडसेट्स की बातें हैं उन सभी चीज़ों को हम फोकस करेंगे तो हम अपने माइंडसेट को कंट्रोल कर पाएंगे और उसी के साथ साथ हम ऐसी हैबिट्स डेवलप करेंगे जिससे हम आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। उसके अलावा चेंज your habits, जितनी भी हैबिट्स अभी मैंने आपको बारह हैबिट्स बताई थी, वो हैबिट्स अगर आपकी पुअर माइंडसेट की हैं, क्या होगा कि कुछ लोगों के मन में बारह में से पाँच पॉइंट उन पर एप्लीकेबल होंगे, किसी पर तीन होंगे, किसी पर दो होंगे, किसी पर आठ दस होंगे और किसी पर बारह होंगे। तो जितने भी पॉइंट आपके ऊपर इंप्लीमेंट होते हैं Poor mindset के, उनको तुरंत चेंज करें। जब आप अपनी हैबिट्स को चेंज करेंगे तो वो हैबिट्स आपके काम करने के तरीके को चेंज करेगी, और जब आपका काम करने का तरीका इम्प्रूव होगा तो आपकी लाइफ भी वर्तमान की अपेक्षा और अधिक बेहतर होती जाएगी। ये नेक्स्ट इनकम, नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, create multiple source of income. इस पर तो हर एक व्यक्ति को काम करना है, क्योंकि अपना माइंडसेट आप कितना भी पॉजिटिव कर लें, जब तक आपके पास मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम नहीं होगी, जब तक आपके पास अलग-अलग तरह से इनकम आने के प्रावधान नहीं होंगे, तब तक आप किसी भी तरह से प्रोग्रेस नहीं कर पाएंगे। इसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है, the power of compound interest. बहुत सारे लोग पावर ऑफ कंपाउंडिंग को जानते ही नहीं है। उनको लगता है कि अगर मैंने गाड़ी ईएमआई पर ले ली तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम मुझे पड़ रहा है और मैं ये आराम से भरता रहूंगा और जीवन में बहुत अधिक सफल हो जाऊंगा। यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि फ्रेंड्स, पावर ऑफ कंपाउंडिंग मैं आपको अगली वीडियो में समझाने वाला हूँ, लेकिन उसके साथ साथ ज़रूरी है कि आपकी इनकम के मल्टीपल सोर्स हों। और मल्टीपल सोर्स में क्या होता है, जैसे आपको, आपने किसी को पैसा उधार दिया हुआ है या कहीं ऐसी जगह पर पैसा लगाया है जो सिक्योर्ड है, मतलब आपने किसी को सिक्योर्ड लोन दिया हुआ है तो उस पर मिलने वाला इंटरेस्ट आपके लिए एक अच्छी इनकम हो सकता है। अगर आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी हुई है, उसको रेंट पर दिया हुआ है, तो आपका जो रेंट है वो आपके लिए एक्स्ट्रा इनकम के रूप में हो सकता है। आपके पास कोई मूवेबल और इमूवेबल एसेट हैं तो उनको यूज़ करने के लिए आपने किसी को लीज पर दिया है तो उससे भी आपको रेंट मिल सकता है। या आप किसी चीज़ को शेयरिंग बेस पर भी यूज़ करने देते हैं। जैसे बहुत सारी फैक्ट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर फैक्ट्री का जो आउटपुट है वो पाँच से छः घंटे का आता है, लेकिन फैक्ट्री जो उनकी है वो चौबीस घंटे के लिए अवेलेबल है। तो वो लोग क्या करते हैं, आउटसोर्सिंग कर देते हैं अपनी फैक्ट्री को, मतलब एक तरह से शेयरिंग पर किसी को यूज़ करने का अधिकार दे देते हैं। जैसे बहुत सारे लोग गाड़ियों में इस तरह से करते हैं कि अपनी गाड़ी ऑफ डेज में या हॉलीडेज़ में कहीं ना कहीं टूर एंड ट्रैवल पर लगा देते हैं, किसी पिकनिक पार्टी के लिए लगा देते हैं। ये मतलब मैं एग्जाम्पल आपको बता रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे सोर्सेज हो सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हम कौन-कौन से ऐसे रिसोर्सेज पर काम करें जिससे हम अपनी ग्रोथ को आगे बढ़ा पाएँ। उसके बाद स्टार्ट इन्वेस्टिंग। फ्रेंड्स, इन्वेस्ट करना ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बता रहा हूं, आपकी जितनी भी अर्निंग आती है उसको एक रेशो में आप डिवाइड कर लीजिए। और वो क्या होना चाहिए, सबसे पहले आप करेंगे इन्वेस्टिंग, जितनी भी इनकम आएगी और उसमें से जो खर्चा बच जाएगा उसको आप एक्सपेंडिचर में लेंगे। मतलब सबसे पहले अगर आपकी इनकम आई, फॉर एग्जांपल आपने एक लाख रुपए कमाए हैं, तो उस एक लाख में से सबसे पहले आपको क्या करना है, सेविंग करनी है। मैं बात करता हूँ सेविंग की, एस। तो सबसे पहले सेविंग करनी है। अगर आप बीस परसेंट सेव करते हैं, इसका मतलब आप हर महीने बीस हज़ार रुपये की सेविंग करते हैं। तो सबसे पहला जो काम करना है वो आपको सेविंग का करना है, और उसके बाद जो बची हुई इनकम है उससे डिसाइड करना है आपको अपने एक्सपेंसेस को कैसे मीट आउट करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा और इस पर भी एक स्पेशल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, कीप लर्निंग। फ्रेंड्स, कभी भी ये मत सोचो कि आपने जो कुछ भी किया है, जो कुछ भी सीखा है वो गुड एनफ है। हमेशा ये सोचो कि मेरे अंदर और अगर आगे बढ़ने की काबिलियत है तो वो केवल तभी संभव है जब मैं निरंतर चीज़ों को सीखने के लिए तैयार रहूँगा। और the more time you will learn, the more नॉलेज you will gain, और जितनी ज़्यादा नॉलेज आप गेन करेंगे उतनी ज़्यादा योग्यता आपकी बढ़ेगी, और जितनी ज़्यादा योग्यता बढ़ेगी उतनी ज़्यादा बेहतर तरीके से आप अपने काम को कर पाएंगे। इसीलिए ये पांच ऐसे समाधान जो थे वो इन बात के लिए हैं कि अगर आप इन पांच समाधानों को फॉलो करते हैं ना, तो ये जो माइंडसेट है जहाँ पर कोई गरीब व्यक्ति भी अमीर बन सकता है। और अगर आप इनको जो नेगेटिव पॉइंट पर लेते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो पुअर लोगों की हैबिट्स हैं, बहुत सारे रिच पीपल होते हैं जो मतलब पेरेंटल रिच हैं, लेकिन उनके अंदर जो हैबिट्स हैं वो पुअर वाली हैं, तो आने वाली जनरेशन में वो लोग पुअर हो जाते हैं। इसीलिए आप अपने माइंडसेट को पॉजिटिव रखें, अपनी हैबिट्स को रिच हैबिट्स में डेवलप करें और इन समाधानों पर ज़रूर काम करें। आपको जीवन में हर वो सफलता मिलेगी जिसको आप पाना चाहते हैं। फ्रेंड्स, ये थे वो कारण जिसकी वजह से अमीर और अधिक अमीर होते जा रहे हैं और गरीब और अधिक गरीब होते जा रहे हैं। और ऐसे भी यही कारण थे जिसकी वजह से बहुत अधिक गरीब लोग अमीर बन जाते हैं और बहुत अधिक लोग अमीर लोग गरीब हो जाते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके माइंडसेट पर डिपेंड करता है कि आप इन पॉइंट्स को कैसे अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं और जीवन में आगे बढ़ते हैं। निरंतर प्रगति की ओर अग्रसर रहने के लिए अपनी लर्निंग एबिलिटी को बढ़ाएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।